हेलो स्टूडेंट, आपका अपने Tutor g चैनल में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Mendel's Monohybrid Cross, जो कि एक फेमस साइंटिस्ट ग्रेगर मेंडल, जिन्हें कि फादर ऑफ जेनेटिक भी कहा जाता है, ने एक्सपेरिमेंट किया था इस टॉपिक पर। इन्हें फादर ऑफ जेनेटिक इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने ही बताया था कैसे अलग-अलग स्पीशीज़ का क्रॉस करके नया स्पीशीज़ बनाया जा सकता है। उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट पी प्लांट पर किया, यानी कि मटर के पौधे पर किया। और इसे मोनोहाइब्रिड इसलिए कहा जाता है, मोनो का मतलब होता है सिंगल, यानी कि उन्होंने सिंगल करैक्टर लिया। कौन सा करैक्टर लिया? पी प्लांट की हाइट का। तो उनका सिंगल करैक्टर था हाइट। तो हाइट में दो तरह के प्लांट लिए उन्होंने, एक तो टाल प्लांट जिसका कि जिसकी हाइट ज़्यादा थी, और दूसरा ड्वार्फ प्लांट जिन्हें बोना पौधा यानी कि कम हाइट वाला था। टाल प्लांट को कैपिटल लेटर टू टाइम टी से डिनोट किया गया और जो ड्वार्फ प्लांट था उसे small letter two time T से डिनोट किया गया। इसमें टू टाइम टी क्यों लिखा गया? क्योंकि पी प्लांट के जो सेल होते हैं उनमें टू सेट ऑफ क्रोमोसोम होते हैं। इन्हें डिप्लॉइड कहा जाता है, जिनमें टू सेट ऑफ क्रोमोसोम कुछ इस तरह के जो स्ट्रक्चर होता है, क्रोमोसोम के टू सेट होते हैं। और इन्हें पेरेंटल जनरेशन कहा जाता है, जहां से टू टू गमेट निकलेंगे। टाल प्लांट से टू गमेट निकलेंगे, यानी कि कैपिटल टी हम लिख सकते हैं जिसने, और स्मॉल तो ड्वार्फ प्लांट से टू गमेट निकलेंगे जिन्हें कि स्मॉल लेटर टी से हम लिख सकते हैं। तो ये इनके गैमेट्स होंगे। तो अब इनकी क्रॉस कैसी होगी? फर्स्ट प्लांट का गैमेट सेकंड प्लांट के गैमेट से क्रॉस करेगा, जैसे इसका कैपिटल टी इसके स्मॉल टी से, इसी तरह से फर्स्ट प्लांट का कैपिटल टी सेकंड प्लांट के स्मॉल टी से। जब ये गैमेट क्रॉस होंगे, आपस में फ्यूज होंगे, तो क्या बनेगा? Capital T small T, capital T small T. इसी तरह से इस वाले जो ड्वार्फ प्लांट का स्मॉल टी है उसके कैपिटल टी से जब क्रॉस करेगा फर्स्ट प्लांट के, कुछ इस तरह से ड्रा कर सकते हैं, तो भी क्या बनेगा? कैपिटल टी और स्मॉल टी, कैपिटल टी और स्मॉल टी। इसी तरह से फर्स्ट प्लांट का जो ये वाला गैमेट है कैपिटल टी और ये वाला सेकंड प्लांट का स्मॉल टी, अगर ये क्रॉस करता है इनका भी क्या बनेगा लिंक, कैपिटल टी और स्मॉल टी। इस तरह से हमने मेंडल ने ये देखा, मेंडल ने ये पाया कि जो फर्स्ट जनरेशन, ये पेरेंटल जनरेशन, ये फर्स्ट जनरेशन जिसे एफ वन से डिनोट किया जाता है, इसे फर्स्ट फिलियल जनरेशन भी कहते हैं। इसमें सभी प्लांट जो थे टॉल थे, क्योंकि एक जैसे ही कॉम्बिनेशन बन रहे थे, capital T small T, capital T small T, capital T small T और कैपिटल टी स्मॉल टी।
तो सभी प्लांट मेंडल ने पाया कि टॉल थे, उसकी हाइट ज़्यादा थी। ड्वार्फ प्लांट का करेक्टर किसी में दिखाई नहीं दे रहा था, फिजिकली सभी टॉल थे। और फिजिकली जो करेक्टर शो हो रहा था टाल हो रहा था, तो टाल प्लांट को उसने बोला डोमिनेंट करेक्टर, और, और जो ड्वार्फ प्लांट था यानी कि स्मॉल लेटर का टी था वह टॉल प्लांट के करेक्टर पर डिपेंड कर रहा था, तो उसे रिसेसिव कहा गया। तो कैपिटल टी था डोमिनेंट, डोमिनेंट, और जो स्मॉल टी, टी था उसे कहा गया रिसेसिव, क्योंकि ये अपना करेक्टर शो नहीं कर रहा था, रिसेसिव, इसका करेक्टर थोड़ा दबा सा रह गया। और जिसकी चल रही थी, जिस करेक्टर की, उसे कहा गया डोमिनेंट करेक्टर। उसके बाद उसने, उसने इसे अगेन इन्हीं प्लांट का एफ वन जनरेशन के जो दो, कोई भी दो प्लांट ले लिए उसका अलग से क्रॉस करवाया। इसे हम टू मेथड से कर सकते हैं, एक तो क्रॉस लाइनें ड्रा कर कर और एक प्यूनेट स्क्वायर के साथ। सबसे पहले आपको देखते हैं कौन सा इजी लगता है, आप किसी भी मेथड से कर सकते हैं, मैं दोनों मेथड कर देता हूँ। पहले तो हम इसको क्रॉस लाइनें ड्रा करके करेंगे। जब इनका क्रॉस करते हैं तो यहाँ से भी टू करेक्टर आते हैं, टू गैमेट्स कहने का मतलब, एक तो कैपिटल टी एक स्मॉल टी, क्योंकि कैपिटल टी स्मॉल टी। इसी तरह से यहाँ से भी एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी। तो ये आपने याद रखना ये कौन सी जनरेशन है, एफ वन जनरेशन है, यही जनरेशन है। अब इसके बाद जो बनेगी एफ टू, तो क्या क्या कॉम्बिनेशन बन सकता है, हो सकता है पहले प्लांट का जो ये वाला गैमेट्स है ये इस प्लांट के गैमेट्स से क्रॉस करे, फ्यूज करे, तो क्या बनेगा, टू टाइम कैपिटल टी। या फिर नेक्स्ट केस हो सकता है ये वाला स्मॉल लेटर का टी इस वाले स्मॉल लेटर के टी के साथ क्रॉस कर जाए कुछ इस तरह से, तो क्या बनेगा, तो दोनों स्मॉल टी हैं। इसके बाद और कौन कौन सा हम कॉम्बिनेशन बना सकते हैं कि ये वाला कैपिटल टी और ये वाला स्मॉल टी, ये कैपिटल टी और इधर से ये स्मॉल टी अगर क्रॉस करते हैं तो क्या बनेगा, कैपिटल टी और स्मॉल टी। नेक्स्ट हम कर सकते हैं, एक केस रह गया हमारा कि ये वाला कैपिटल टी और इस स्मॉल टी का कॉम्बिनेशन नहीं बना, ये वाला कैपिटल टी और इधर से स्मॉल टी। तो ये जो जनरेशन है ये एफ टू जनरेशन है, एफ टू जनरेशन है। अगर आपको क्लियर हो गया तो ठीक है, मैंने बोला था कि वैसे तो बहुत सिंपल है ये भी, लेकिन फिर भी एक इससे भी सिंपल इजी मेथड है जिसे हम प्यूनेट स्क्वायर बोलते हैं, हम उससे भी कर लेते हैं। तो पहले इसको मैं इरेज कर देता हूँ। इसमें हम क्या करेंगे, वही एक स्क्वायर यानी कि फोर स्क्वायर ड्रा करेंगे, फोर स्क्वायर कुछ इस तरह से हम कर लेते हैं।
कुछ इस तरह से। और एक तरफ हम ये वाला पेरेंट्स उतार लेते हैं कैपिटल टी और स्मॉल टी, ये टू गैमेट्स हो गए। इस तरफ ये वाला पेरेंट्स उतार लेते हैं कैपिटल टी और स्मॉल टी। ये कुछ इजी है, इसमें मिस्टेक बहुत कम हो-, होती है, ज़्यादा मिस्टेक होती ही नहीं। ये कैपिटल टी और ये कैपिटल टी इस बॉक्स से लिंक है, इस बॉक्स का किससे लिंक लग रहा है? ये बॉक्स की अगर यहाँ से स्ट्रेट देखें तो वहाँ से कैपिटल आएगा इसमें, अगर ऊपर से स्ट्रेट देखें तो स्मॉल टी उतरता है। इस तरह से इस टी में, इस टी में अगर इधर से देखें तो स्मॉल टी, ऊपर से देखें तो कैपिटल टी, यानी कि कैपिटल टी हमने पहले लिखना होता है, स्मॉल टी बाद में। ओके, अब ये वाले बॉक्स को ऊपर देखें तो कैप स्मॉल लेटर का टी है, इधर भी स्मॉल लेटर का टी है, दोनों बार क्या है स्मॉल लेटर का टी। तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं। ये है एफ टू जनरेशन। तो जहां पर capital T capital T capital T होता है, जिस कॉम्बिनेशन में एक भी कैपिटल टी है या दो कैपिटल टी है, वहां पर तो बनेंगे टाल प्लांट। तो तीन केस में है टाल प्लांट, यहाँ पर भी टॉल प्लांट, यहाँ पर भी टॉल प्लांट, यहाँ पर भी टॉल प्लांट है पी का मेंडल ने पाया। और मेंडल को पता लगा कि ये वाला जो केस था इसमें क्या था, ड्वार्फ प्लांट। तो तीन थे टॉल प्लांट और एक था ड्वार्फ प्लांट। तो फिजिकली देखने पर इसकी जो रेशियो बनेगी फिजिकली, तीन टॉल प्लांट है और एक ड्वार्फ प्लांट, तो थ्री is to one, ये उसकी थी फेनोटाइप रेशियो। अगर, लेकिन अगर जीन्स के अकॉर्डिंग देखें, जिसे जीनोटाइप रेशियो कहते हैं, तो वो कैसे बनाएंगे, वो हम देखेंगे कॉम्बिनेशन की कौन कौन से जीन में क्या क्या है। इसमें two time T capital T है, एक केस है। एक केस क्या है, एक केस है कि टू टाइम है कैपिटल टी, यहाँ पे दो डॉट डाल देते, रेशियो निकालनी है। वो कैपिटल टी और स्मॉल टी कितनी बार आया इस बॉक्स में, टू टाइम, टू टाइम है, तो यहाँ पे टू लिखकर दो बार आया है कैपिटल टी और स्मॉल टी, और दोनों बार स्मॉल टी हो वो कितने केस है, एक, तो यहाँ पर वन टाइम क्या है, दो बार स्मॉल टी। इनकी रेशियो क्या बनती है, अगर टी टी हटा दें तो one ratio two ratio one. तो ये था टॉपिक Monohybrid cross का। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको नई नई वीडियो मिल सके। और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं प्लीज़ हमें बताएं ताकि हम आपको उस टॉपिक पर वीडियो बनाकर दे सकें। Thanks for watching.